श्री त्रिलोचन जी का चरित्र भक्तमाल में आता है। त्रिलोचन जी, ये ज्ञानेश्वर महाराज के शिष्य थे। त्रिलोचन जी संत ज्ञानेश्वर के शिष्य थे। नाम त्रिलोचन शिष्य सूर शशि सदृश उजागर। तो त्रिलोचन जी ज्ञानेश्वर महाराज के शिष्य थे, वैश्य थे। वैश्यों में महाजन होते हैं ना, महाजन, महाजन थे वो, महाजन वैश्य थे। और बड़ा काम था उनका, कम छोटे आदमी नहीं थे, अमीर आदमी थे। और उनके किसी वस्तु का अभाव नहीं था, पुत्र नहीं था कोई, संतान नहीं थी। लेकिन उनके मन में कभी यह इच्छा ही उत्पन्न नहीं हुई कि मेरे संतान नहीं है। क्यों? क्योंकि अभाव तो जो है ना महाराज जी, वो भोगों में है, प्रकृति में है। उनके चित्त की स्थिति जब श्री पंढरीनाथ में बनी हुई है तो उनको अभाव की अनुभूति कैसे होगी? इसलिए उनके मन में कोई इच्छा नहीं थी कि हमारे बेटा नहीं तो नहीं है, व्यापारी हैं, व्यवसायी हैं, वैश्य हैं, महाजनी का काम होता है, नौकर चाकर काम में लगे हैं, जो कुछ धन आता उससे गौ ब्राह्मण और संतों की सेवा करते। और महाराज ये तो सेवा आप करने लग जाओ हिमालय की चोटी पे बैठ के, तो वहां भी आपको सेवा देकर कृतार्थ करने वाले आ जाएंगे। आपके मन में सेवा भाव हो तो हिमालय की चोटी पे बैठ जाओ तो वहां कोई ना कोई सेवा प्रदान करने के लिए आपको आ जाएगा। और सेवा का भाव नहीं होगा तो घर में बैठे रहो, धाम तीर्थ में बैठे रहो, कोई सेवा आपको दिखाई नहीं पड़ेगी, सेवा मिलेगी नहीं। सेवा आप सेवा में लगे हुए हैं, सेवा का क्षेत्र कितना विस्तृत है, कोई पारावार है? उन्हीं के लिए है जो सेवा में लगे हैं, और जिनको सेवा से लेने देना नहीं उनको तो कुछ नहीं। तो श्री त्रिलोचन जी खूब सेवा करते थे, उदारता पूर्वक सेवा करते, और जब सेवा करते तो खूब साधु संतों की भीड़ भी उनके यहाँ लगी रहती, जमातों पर जमात आती रहती, खूब कथा कीर्तन उत्सव भोज भंडारा सब होता रहता। एक दिन वे बड़े दुखी थे। उनकी पत्नी ने पूछा, त्रिलोचन जी की पत्नी ने, कि आप बड़े दुखी हैं, कभी दुखी तो दिखाई नहीं पड़ते, आज तो आपके आंख में आंसू बह रहे हैं, दुखी हैं। बोले हाँ क्या करें देवी, देखो पहले तुम भी शरीर में शक्ति थी तुम्हारे और हमारे शरीर में भी शक्ति थी, तो हम लोग दौड़ दौड़ कर ठाकुर जी की, संतों की सेवा करते थे। अब हम लोग वृद्ध हो गए हैं, शरीर शिथिल हो गया है। अब साधु आते तो हैं कृपा करके, लेकिन अब जैसे सेवा हम लोग करते थे वैसे सेवा नहीं कर पाते। अब बेचारे साधुओं को ही सब काम में हाथ बटाना पड़ता। पुराने संत बाबा सब सेवा भावी होते थे, वो कहना नहीं पड़ता, आके वो सब सेवा अपने आप करने लग जाते। तो ये त्रिलोचन जी को सहन नहीं होता था, संत आए तो उनकी सेवा हम करें, उनको श्रम करना पड़े, ये कैसे? और नौकर चाकरों से थोड़ी सेवा होती है, सेवा तो भाव से होती, स्वयं से होती। मन में सोचने लगे कि भाई शरीर तो और अधिक जर्जर होगा ही, तो कोई भगवान ऐसी कृपा करते, कोई ऐसा सेवक मिल जाता, भले जो इच्छा हो सो ले लेता, पर संतों की भावपूर्वक सेवा करता है। तो उनके मन में भाव आया, जिसमें कम से कम साधुओं को कष्ट तो नहीं उठाना पड़ता, वो सेवा उनकी बढ़िया से होती, हमको भी प्रसन्नता होती कि चलो हम नहीं कर पा रहे तो हमारी तरफ से कोई लगा तो है दिन रात सेवा में। तो पत्नी ने कहा कि देवी जो चिंता तुम्हारा, स्वामी जो चिंता तुम्हारी, वही दुख हम हमारे भीतर भी है। पहले हम अकेले ही सबकी रोटी बनाती थी, सब सेवा करती थी, अब तो महाराज क्या करें, अब शरीर हमारा भी काम नहीं करता है। चलो भगवान मंगल करेंगे, भगवान ही सब व्यवस्था बनावेंगे। दोनों पति पत्नी चर्चा कर रहे थे, भगवान पंढरीनाथ जी से सहन नहीं हुआ, भगवान आ गए नौकर के रूप में। भगवान नौकर के रूप में आ गए। टूटी सी पनहिया, फटी सी कामरी, और ऐसा शरीर के महीनों से नहीं नहाया है, मैल चढ़ा हुआ है, धूल मिट्टी चढ़ी हुई है, केस घुंघराले, सुंदर खूब, पंद्रह सोलह साल की उम्र, एकदम नया लड़का, सुंदर श्याम वर्ण, सुंदर नासिका, बड़े बड़े नेत्र, सुंदर कपोल, सुंदर चिबुक, सुंदर श्रीअंग, क्या कहना, पर फटे पुराने चिथड़े लटके हुए हैं, फटा सा कंबल है, टूटी फूटी सी जूतियां हैं, घिसी पिटी सी हैं, एक दूसरे रंग की तो एक दूसरे रंग की, इस तरह की जोड़ जाड़ करके ऐसी जूती है। आप लोगों को भी हम सलाह देते हैं, निश्चिंत होके कथा सुनिए, जूता चप्पल की परवाह मत कीजिए। अब उसका एक उपाय हम आपको बताते हैं, यहाँ तो खैर व्यवस्था है रखने की, उपाय बताते हैं। दो जोड़ी चप्पल खरीदो, दो कलर की, और दो जोड़ी में से एक जोड़ी बनाओ पहनने के लिए, कहीं छोड़ आओ, निश्चिंत होकर दर्शन करो, कोई पहन के नहीं जाएगा।
और तो किसी पे असर नहीं पड़ा हमारी बात का, बाबूजी पे असर पड़ गया। इनकी चप्पल बार बार लोग पहन जाते, इन्होंने दो जोड़ी खरीद ली, दो कलर की चप्पल है, चाहे यहाँ छोड़ दो कोई नहीं पहनता। भगवान ने भी ऐसे ही किया, दो कलर का जूता, वो भी फटा पुराना सा, टूटा सा, फटा सा कंबल। तो अन्नदाता जुहार है, जुहार है, ठाकुर जी बोले। नेत्र खोले, अरे तो बड़ा सुंदर बालक है। का बेटा, अरे तुम्हारी तो बड़ी फटी हालत है, बड़ी गरीबी की हालत है, तो तुम्हारे माता पिता नहीं है क्या? तो भगवान बोले ऐसा ही समझ लो, अरे सबके ही माँ बाप तो भगवान है, त्वमेव माता च पिता त्वमेव, इनका माँ बाप कौन होगा? लीला में भले ही किसी को पिताजी माताजी बना लें। तो त्रिलोचन जी बोले तो इसका मतलब आप अनाथ हैं। भगवान बोले बिल्कुल ठीक पहचाना आपने हमको, हम अनाथ हैं। अनाथ माने क्या होता है? जिसका कोई नाथ ना हो। तो जो सबके नाथ हैं उनका नाथ कौन होगा? इसलिए भगवान ने कहा हम तो अनाथ हैं। अच्छा, तो कहाँ रहते हो? भगवान ने कहा मैं कैसे बता दूं आपको पता ठिकाना, कहाँ रहता हूँ, सब जगह ही समझ लो, मैं सब जगह रहता हूँ। तो त्रिलोचन जी ने यही समझा कि बेचारा बेघर बार है, घर बार भी इसका मैया बाप बचपन में मर गए, नहीं तो ऐसी दशा बेचारी की कहाँ से होती, नहाया धोया तक नहीं, कपड़ा भी नहीं पहनने को। कहा बहुत अच्छी बात है भाई, तो कोई बात नहीं, ये तुम्हारा ही घर है, यहीं रहो। कहाँ रह तो जाएंगे, तो घूम क्यों रहे हो? तो बोले हम धंधे की तलाश में घूम रहे हैं। क्या धंधा करना जानते हो? भगवान बोले क्या नहीं जानते सो बताओ, सब जानते हैं हम। अच्छा उम्र तो बहुत ज़्यादा नहीं है तुम्हारी, उम्र से क्या लेना देना, हम सब जानते हैं। चारों वर्णों का काम हम जानते हैं, चारों आश्रमों का काम हम जानते हैं, कोई छोटी बड़ी कला ऐसी नहीं जो मुझको पता ना, मैं सब जानता हूं, पर भाग्य का मारा हूं इसलिए भटक रहा हूं। अच्छा तो बेटा तुम्हारा नाम क्या है? बहुत मीठा बोलते हो, नाम क्या है तुम्हारा? बोले हमको लोग अंतर्यामी कहते हैं। बोलो भक्तवत्सल भगवान की अंतर्यामी नाम भगवान ने बताया, ये सत्य घटना है महाराष्ट्र की।
जय हो।
अंतर्यामी नाम क्यों बताया कि तुम्हारे अंतर में वेदना है कि हमारी सेवा के सहयोग में कोई, इसलिए मैं अंतर्यामी बन के आया हूं। तो त्रिलोचन जी बोले अपनी पत्नी से कि देखो देवी, तुम्हारे मन में शायद कभी आता हो कि हमारे बेटा नहीं है, तो देखो पंढरीनाथ जी ने बेटा भेज दिया। अब नौकर काहे को, हम तो बेटा मानकर इसको रखेंगे, प्रेम से रहे, तो इनको स्नान बढ़िया से कराओ। माता के हृदय में वात्सल्य जग गया। बोले मैं अपने हाथ से मीड़ मीड़ करके मल मल करके स्नान कराऊंगी, सुंदर कपड़े पहनाऊंगी। पर बेटा एक बात है, तुम लोगे क्या? तुम यहाँ काम धंधे के लिए आए हो तो कुछ लोगे तनख्वाह? भगवान बोले हम कुछ नहीं लेंगे। अरे कहते हमारा ना घर है ना द्वार है, आप मैया बाबूजी मिल गए, घर मिल गया, खाने को रोटी मिल गई, हमको क्या चाहिए? कुछ नहीं चाहिए हमको। पर एक बात है, त्रिलोचन जी ने कहा, क्या? बोले इतने योग्य हो कि सब करना जानते हो और तनख्वाह किसी से लेते नहीं, केवल भोजन करते हो, तब तो तुम्हें कितनी जगह नौकरी मिल जानी चाहिए, अब तक क्यों भटक रहे हो? ठाकुर जी बोले एक खोट है हमारे भीतर बहुत ज्यादा। क्या? एक दोष है। वो दोष ये है कि हम सबकी सेवा करेंगे, पर जो घर की जो मालकिन है ना, हमको रोटी बना के उनको खिलानी पड़ेगी, हमारी सेवा माता जी को करनी पड़ेगी। वो अपने हाथ से रोटी बना के खिलाएंगी तो ही मैं खाऊंगा। तो कहे तो कोई बुरी बात नहीं है, ये अब तक तो बहुत रोटी बनाती थी, केवल तुम्हारी रोटी तो बना, तुम सबकी बना लोगे और ये तुम्हारी बना देंगी, क्या परेशानी है? भगवान बोले हमारी खुराक बहुत ज्यादा है। कितनी खुराक है? बोले खाऊं पांच सात सेर। वैसे पांच सेर से भी काम चला लेते हैं, लेकिन यदि कोई हमको तृप्त होके जिमावे तो कम से कम सात सेर पक्का हमको चाहिए। आप लोग कहें भगवान ने ऐसा क्यों कहा? शास्त्रों में लिखा है ब्रह्मचारी जी कि जहां भगवान के विग्रह की प्राण प्रतिष्ठा हुई हो, वहां राजभोग में कम से कम पांच सेर या सात सेर सामग्री भोग में धरानी ही चाहिए। ये नहीं कि दो रोटी धर ली और हो गया, भोग लग गया। प्रचुर मात्रा में भगवान को पांच सात सेर भोग सामग्री निवेदित करनी चाहिए। इसलिए निवेदित करनी चाहिए कि भोग लगाने के बाद जितना अधिक प्रसाद मिले लोगों को उतना अच्छा है। थोड़ा विधान बना दोगे तो पुजारी कहेगा चलो हमारी जितनी खुराक है उतना भोग लगा लेते भगवान को। इसलिए पांच सात सेर, भगवान ने कहा पांच सात सेर खाता हूं। तो पत्नी ने कहा कोई बात नहीं, हम पांच सात सेर की रसोई भी बना देंगे, दाल भात रोटी मिला के पांच सात सेर करना बना देंगे, कोई बात नहीं। भगवान ने कहा एक बात और है, पहले पक्की कर लेते हैं। बात यह है कि कोई कुछ भी कहे हम सह लेंगे, पर कोई ये कहे कि अरे ये तो बहुत खाता है, फिर हम वहां नहीं रहते, हम वहां से चले जाते।
तो भगत जी हंसने लगे, त्रिलोचन जी बोले देखो तुम पांच सात सेर नहीं दस बीस सेर भी खाओ, हमें कोई चिंता नहीं, घर में किसी वस्तु का अभाव नहीं है, खूब खाओ, भरपेट खाओ, तृप्त होके खाओ। और भला हम क्यों कहेंगे कि तुम ज्यादा खाते हो, हम तो कह ही रहे हैं खाओ। पत्नी बोली हम भी क्यों कहेंगे कि तुम ज्यादा खाते हो, हमें तो आवश्यकता है, बस बात इतनी सी है कि हमारे यहाँ संत सेवा होती है, वो संत सेवा भाव से होती है, बड़े भाव से करना, किसी संत को पीड़ा न पहुंच जाए, सबकी रुचि का ध्यान रखना। भगवान बोले तो निश्चिंत हो जाओ आप, संतों की सेवा करेंगे, आपकी सेवा करेंगे, माता जी की सेवा करेंगे, बस बात यह है कि माता जी को रोटी बना के हमको खिलानी पड़ेगी। अब ठाकुर जी ने सब सेवा संभाल ली, साक्षात लक्ष्मीपति वैकुंठनाथ रसोई में बैठे हों, सब काम कर रहे हों, तो वहां कमी क्या रह जाएगी। वहां तो बहुत भीड़ बढ़ गई, उत्सव महोत्सव बढ़ गए, खूब भोज भंडारे होने लगे, और त्रिलोचन जी की भी सेवा भगवान करते, उनका कपड़ा धो देते, उनके मालिश कर देते, उनको कहते बाबूजी आप कुछ मत करो, आप तो माला लेके बैठे रहो, आदेश करो, हम सेवक हैं। खूब सेवा करते भगवान, दौड़ दौड़ के सेवा करते। तेरह महीना हो गए भगवान को सेवा करते करते। कितने महीना? एक साल और एक महीना, तेरह महीना हो गए। त्रिलोचन जी की पत्नी पड़ोस में गई। माताओं का स्वभाव होता है कि तू घर में कहाँ तक बैठी रहे, आस पड़ोस में भी घूमी आती है। तो वो चली गई पड़ोस में। जैसे ही पड़ोस में गई तो माताएं चर्चा जरूर करती मिलती हैं, तो, तो उन्होंने चर्चा किया, अरे बहन, अरे जी जी, तुम्हें तो बहुत आनंद हो गया, तुम्हारे घर में इतना बढ़िया नौकर आ गया, क्या कहना, भगवान करे ऐसा नौकर सबको दे। नौकर क्या है महाराज, वो तो भगवान ही है। इतनी रिद्धि सिद्धि आपके घर में बढ़ गई, इतनी साधु सेवा बढ़ गई, कथा कीर्तन सत्संग होता ही रहता है, बहुत बढ़िया। और भगत जी का भी बुढ़ापा पता नहीं कहाँ चला गया, झुर्री उर्री कहाँ गायब हो गई। अब तो भगत जी भी चमकने लग गए हैं, बढ़िया धोती पहन के माला लेके राम राम करते रहते हैं। पर तुम्हारी सेहत में सुधार नहीं है, तुम तो पहले जैसी थी दुबरी पतरी, ऐसी अभी हो। अरे कम से कम अब तो सेठानी बन जाओ, तुम्हारे स्वास्थ्य में कोई ज्यादा सुधार नहीं है। अब वो, वो बोली कि क्या करें, ये तो बिल्कुल ठीक कह रही है, वो अंतर्यामी तो हजार सेवकों से बढ़ के है, लाख बेटों से बढ़ के है, सब बात ठीक है। भगत जी को तो कुछ नहीं करना पड़ता, आपको करना। बोले हाँ, हमको रोटी बना के खिलानी पड़ती है उसको। अच्छा, अरे बच्चा ही तो है, पंद्रह सोलह साल का, कितना खाता होगा, पांच सात रोटी खाता होगा, इससे ज्यादा क्या खाएगा। अरे पांच सात रोटी की बात मत करो बहन, पांच सात सेर खाता है।
मुंह से निकल गया। और जैसे मुंह से निकला ठाकुर जी अंतर्धान हो गए। त्रिलोचन जी बहुत रोए, उनके पद भी हैं त्रिलोचन जी के। पूरे पंढरपुर में घूम घूम करके कहते हैं, भैया हमारे अंतर्यामी को किसी ने देखा है तो बताओ। निश्चय कर लिया कि जब तक अंतर्यामी नहीं आएगा मैं अन्न जल ग्रहण नहीं करूंगा। तीन दिन तीन रात रोते हुए व्यतीत हो गए, साक्षात प्रभु सामने आ गए। बोले त्रिलोचन जी, हम तो सदा सर्वदा से भक्तों के ही नौकर हैं। मैं स्वयं तुम्हारा नौकर बन के तुम्हारे घर में पंद्रह तेरह महीने तक हमने चौका, बर्तन, झाड़ू, पोछा, रसोई सब तरह की सेवा हमने की और आज भी हम सेवा के लिए प्रस्तुत हैं। आप राजी हो तो हम तो फिर आपके वही नौकर अंतर्यामी हैं। अब तो दोनों चरणों में पड़ गए। बोले प्रभु हमने भक्ति क्या की, हम भक्त के नाम पर कलंक हैं। हमने सर्वेश्वर भगवान ब्रह्मा जी, शंकर जी, नारद जी जिनकी सेवा करते हैं, लक्ष्मी जी जिनकी सेवा करती हैं, उन भगवान को हमने घर में नौकर बना के रखा है। भगवान बोले नौकर बना के नहीं रखा, हम जिसको अपनी प्रेम लक्षणा भक्ति दे देते हैं उसका नौकर हमको बनना ही पड़ता है। बोलो भक्तवत्सल भगवान की। है?